आज हमारे साथ दिल्ली के एमएलए नरेंद्र यादव जी साथ हैं। नरेंद्र जी, आज यहाँ पे दिल्ली के सीएम kejriwal जी भी आए हैं jaipur में, bhagwant mann जी भी आए हैं, तो आपको क्या लगता है कि जो jaipur में ये मतलब आप लोगों ने बुगल बजाया है, आने वाले चुनाव को कैसे देखा जाएगा इसका?
अ, नमस्कार दोस्तों, मैं नरेश यादव दिल्ली मेहरौली से विधायक हूँ और सह प्रभारी हूँ मैं rajasthan में, और jaipur संभाग की जिम्मेवारी मुझे दी गई है। आज rajasthan के लिए बहुत ही ऐतिहासिक दिन है, जिसमें कि, अ, माननीय kejriwal साहब और bhagwant mann साहब सीएम पंजाब यहाँ पर आए और आज rajasthan के लिए एक बहुत बड़ा बिगुल बजा कर गए हैं। माननीय kejriwal साहब ने, अ, जो काम हमने दिल्ली में किए हैं, पंजाब में हम करने लग रहे हैं, उसी, उन्हीं कामों की गारंटी आज rajasthan के लोगों को दिया है। और माननीय kejriwal साहब का ये गारंटी वाला जो अनाउंसमेंट है, ये अपने आप में एक पत्थर की लकीर की तरह से है, क्योंकि ये सारे काम, मैं खुद दिल्ली से विधायक हूँ, मेहरौली से दूसरी बार, ये सारे काम जो कि, अ, बिजली की गारंटी है, दिल्ली में बिजली फ्री मिल रही है वो करके दिखाए हैं, पंजाब में बिजली फ्री हो गई है, शिक्षा की गारंटी, दिल्ली में सारे स्कूल जो सरकारी हैं वो अच्छे हो चुके हैं, अच्छे रिजल्ट्स आते हैं, पंजाब में होने लग रहे हैं आज स्कूल्स अच्छे। इसके अलावा जो स्वास्थ्य की गारंटी, दिल्ली में मोहल्ला क्लिनिक्स खुल चुके हैं, सरकारी अस्पतालों में फ्री, अ, दवाइयाँ मिलती हैं, सारे टेस्ट होते हैं, कोई एक रुपया भी सरकारी अस्पतालों में नहीं लगता। पंजाब में भी मोहल्ला क्लिनिक खुलने लग रहे हैं, सरकारी अस्पताल भी बदलने लग रहे हैं, वहाँ पर सारी दवाइयाँ टेस्ट सब फ्री होंगे आने वाले समय में। भ्रष्टाचार मुक्त rajasthan की गारंटी, दिल्ली में भ्रष्टाचार को बिल्कुल समाप्त कर दिया गया है, पंजाब में भ्रष्टाचार अब बिल्कुल लोगों के दिल में डर बैठ गया है। bhagwant mann जी ने कहा था हर, हर दो एक दिन में दो तीन लोग अरेस्ट हो जाते हैं भ्रष्टाचार करने वाले और 400 लोग जेल में हैं। तो एक डर का सा माहौल दिल्ली और पंजाब में है कि अगर भ्रष्टाचार करेंगे तो aam aadmi party है, arvind kejriwal है, bhagwant mann है। इसके अलावा महिलाओं के लिए 1000 रुपीज़ जो 18 साल से ऊपर की महिला उसको दिया जाएगा, ये असली महिला सशक्तिकरण है। इसके अलावा जो, अ, शहीद सम्मान राशि, जो हमारे सैनिक जो हमारी सरहदों पर हमारी रक्षा करते हैं और वहाँ शहीद हो जाते हैं, rajasthan पुलिस में जो पुलिस में जो हैं हमारे जो, अ, पुलिस के जो जवान हैं, अगर वो शहीद हो जाते हैं अपने प्रदेश की सुरक्षा करते हुए तो उनको 1 करोड़ रुपए की सम्मान राशि दे-, दी जाएगी। उनके, अ, उनकी मौत का तो हम उनकी शहीद, शहीदी का तो कुछ, अ, वो नहीं कर सकते, लेकिन उसके परिवार को दर दर की ठोकरें ना खानी पड़े, बच्चों को बाकायदा उनको पढ़ाई में किसी तरह की कोई दिक्कत ना आए, सरकार उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है। और कर्मचारियों के लिए भी बहुत बड़ी गारंटी है कि उनको सबको पक्का किया जाएगा और कोई भी किसी तरह के जो कच्चे कर्मचारी हैं उनको पक्का यहाँ पर rajasthan में किया जाएगा, ये गारंटी है। इस गारंटी को बाकायदा पंजाब में पूरा किया गया है, दिल्ली में पूरा करा गया है। वही बातें जो हम दिल्ली और पंजाब में करने लग रहे हैं उसमें खुद मैं विटनेस हूँ, क्योंकि दिल्ली में एक विधानसभा में दूसरी बार विधायक रह के माननीय kejriwal साहब के साथ हम लोग काम कर रहे हैं, उन्होंने वहाँ करके दिखाया है। और बड़े ही आ, मतलब हमारे लिए गर्व की बात है कि माननीय kejriwal साहब जब हमने पाँच साल काम करने के बाद में 2020 में जब हम लोग सरकार में दिल्ली में आए और कैंपेनिंग कर रहे थे, मैं भी मेहरौली विधानसभा से लड़ा था, तो स्पष्ट कह दिया गया था, खुद मेरी विधानसभा में भी आए और उन्होंने कहा कि अगर इस विधायक नरेश यादव ने काम किया तो वोट देना। कितना कॉन्फिडेंस के साथ में उन्होंने पूरी दिल्ली में अनाउंसमेंट किया था कि अगर हमने काम करके दिखाया दिल्ली में, स्वा स्वास्थ्य, शिक्षा, बिजली, पानी, रोड्स, महिलाओं के लिए वहाँ बस भी फ्री है, ये सारी अभी तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो दिल्ली में हो रखी है, वहाँ पर सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, बाकायदा वाईफाई लगे हुए हैं, तो ये सारी चीज़ें, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम दिल्ली में कर चुके हैं, पंजाब में हम लोग करने लग रहे हैं। आज rajasthan में ये अनाउंसमेंट हुई है। मुझे लगता है कि आज rajasthan के लिए चुनाव का जो बुगुल बिगुल है वो बज चुका है। अब हमारा एक एक कार्यकर्ता, एक एक, एक पदाधिकारी गांव-गांव तक जाएगा, ढाणी ढाणी तक जाएगा।
आज चार सितंबर हो गए, नहीं चार सितंबर हो गई, सितंबर आ गया, अक्टूबर से आचार संहिता लग जानी, पूरे rajasthan को आप लोग कैसे कवर करेंगे? क्योंकि परिवर्तन बीजेपी स्टार्ट कर चुकी है।
देखिए, हम ऑलरेडी पूरे rajasthan के अंदर हमने हर लेवल पर हमारा संगठन मजबूत कर लिया है। बाकायदा संगठन का शपथ समारोह कार्यक्रम मेरे ख्याल से इसी ऑडिटोरियम में भी हुआ है और पूरे rajasthan के अंदर आज हमारा जो विधानसभा का चुनाव है उसमें संगठन बिल्कुल मुस्तैद है, काम करने लिए तैयार है। लेकिन आज उनको ये जो kejriwal की गारंटी का जो ये मिल गया है, अब ये घर घर तक जाएंगे और बाकायदा अब rajasthan के लोगों के पास में एक विकल्प सामने आ गया है। बीजेपी congress को उन्होंने देख लिया है कि किस तरह से भ्रष्टाचार करती हैं, किस तरह से एक बार ये एक बार ये मिल मिला के काम करती है। उसी तरह से rajasthan के लोग अब aam aadmi party पर विश्वास कर रहे हैं, क्योंकि दिल्ली और पंजाब को देखा है उन लोगों ने और बाकायदा दिल्ली और पंजाब में बहुत सारे rajasthan के लोग काम करते हैं। मेरी विधानसभा में बहुत सारे मीणा भाई हैं, दूसरी अलग-अलग कास्ट के लोग हैं जो वहाँ पर देखते हैं हम लोगों को काम करते हुए। अधिकारी भी हैं, उन लोगों ने भी हम लोगों को देखा है। पंजाब से भी rajasthan टच में है, तो ये सारे लोग जानते हैं कि किस तरह से दिल्ली और पंजाब में काम हो रहा है। तो मुझे लगता है कि आज का बहुत बड़ा दिन है हमारे सब कार्यकर्ता भाइयों के लिए, पदाधिकारियों के लिए, कि उन्होंने सब ने आज ये गारंटी कार्ड को लेके हर घर जाकर aam aadmi party का प्रचार प्रसार स्टार्ट कर देना है कल से।
क्योंकि देखा जाए कि rajasthan में पाँच साल congress, पाँच साल बीजेपी, फिर पाँच साल congress, फिर पाँच साल बीजेपी, इस बार आपके आम आदमी ने बुगुल कितना ही लगता है कि 200 विधानसभा सीटों में से आप लोग कितनी जीत पाएंगे?
देखिए, पहले क्या था, पहले क्या था कि बीजेपी या congress, ये दो ही पार्टियां हैं, लोगों के पास विकल्प ही नहीं था।